दूर्दर्शन किसान चैनल चौपाल चर्चा की टीम पहुंची उत्तर प्रदेश के जिला जफ़र नगर काउं महराइपुर किसान भाईयों भेडों नमस्कार स्वागत आप सभी का कारक्रम चौपाल चर्चा के आज क्यांक में मैं हूँ आपके साथ जोच्सना चौपाल चर्चा एक ऐसा कारक्रम है जिसमें हम सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के संबंद में ग्रामीनों से बातचीत करते हैं जानने समझने की कोशिश करते हैं कि उन योजनाओं के बारे में कितनी जानकारी रखते हैं और उनका कितना लाब ले पा रहे हैं इसी सलसले में आज चौपाल चर्चा की पूरी टीम आ पहुची है उत्तर प्रदेश के मुझफर नगर के महरायपूर गाउ में तो फिर आईए देर किस बात की गाउं के अंदर चलते हैं तो हम गाउं में आ पहुचे हैं और आईए कारिक्रम में जो चर्चा है उसकी शुरुआत करते हैं बहुत से किसान भाई हमारे साथ यहां पर मौजूद हैं एक करके उनसे बातचीत का जो सलसला है वो शुरू करते हैं जानने समझने की कोशिश करते हैं कि सरकारी योजनाव को कितना समझ पा रहे हैं कितना जान पा रहे हैं कितना उनसे लाभ ले पा रहे हैं यहां पर हमारे साथ बहुत से किसान भाई मौजूद हैं तो आप से शुरुबात करना चाहेंगे आप अपने स्थान पर खड़े हो जाए सबसे बहले अपना नाम और गाउ का नाम बताईए अम्रेंदर त्यागी गाउम एरायपुर बलोक पुरकाजी तैसील सदर जीला करें सब्सक्राइबकर है घजिसान जोन को फ़िए अपने हटेंफर मना सब्सक्राण जारे हैं किस तरह से सैस्प इस्तिमाल के 세상 को कोई और समश्या कि अक गौं अपनना 2 США काम भी पार लिया और अपना सब टाइंठ टकर कर रहे हैं कि इसमें एक समस्य मादम यह जो जब जमा करने का नंबर आएक साल मेंथ तो यह क्या कैते हैं जैसे हम पांच लाक काट बनवाय लिया तो आप 5 के पांच लाक रुपयस जमा करो पलस भी आज हम यह चाहा किस में हम इतनी चूट मिल अम्-प्याज-ब्याज जमा कर लेकिन और भी जो किसान भाई हैं हमारे साथ मौजूद हैं आइए उनसे भी बात्चीत करते हैं और जानने समझने की कोशिश करते हैं आप से जानना चाहूंगी सबसे पहले अपना नाम बता है और अपने गाहूंगी मारायपू किसान क्रेडिट कार्ड के अगर मैं आप से जरू तो किस तरह से आप उसका उप्योग कर पा रहे हैं करेशी कार्ड का तो यह हम सबसे बड़ी तो भाई अपने समाल के लिए लेकिन हम जो साल भर मौ जाज ब्याज होना चीए यह क्या है जमा कर्वामों जया पांच का दसका लेकिन किसान पर नहीं उपलव दो पास्त तो इसलिए हमारे उसकी लोजाओं तो आई यहां पर बढ़ते हैं आगे और कुछ और जो किसान भाई हैं हमारे उन से बात करते हैं आप से बात करना चाहूंगे मैं आप खड़े हो जाए अपने स्थान पर अपना नाम बताई है राजबीर सर्मा है जी आप कौन से गाउस तो आपको लगता है कि योजना कैसी आगहिए योजना इस अडी क्रुप जब सरकार कोई नए योजना लागू करती है कोई योजना किसानों के लिए लेकर आति है किस तरह की प्रतिक्रिया है यह होती है आप लोगों की क्या सोचते live आप लोग उस टाइम पर शोष तो बढ़िया है जी अच्छी किसान तो बढ़िया है अगर इसका लाब नहीं मिल पारा किसान को पूरी तरह से जो है वो लाब जो बिल्कुल तो कुछ कहना चाहेंगे सरकार से हमारे शानल को बढ़िया कर रही है अगर किसान को कुछ मिल जो है वो समाधान बीच आते हैं आप क्या बताएंगे इसके वार में सबसे पहले अपना नाम बताएं उपने गाउंकरा नाम देवश कुमारी ग्राम मैंने अभूर जी किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में कार्ड बहुत अच्छी चीज है बहुत बढ़िया चीज है लेक आईए देखते हैं एक विशेश रपोर्ट जिससे किसानों को आसानी से सुलब कैश्च क्रेडिट सुविधा प्रदान करने के लिए सहायता मिल सके ये कार्ड किसानों को किसी भी परिशानी के बिना समय पर और पर्यापतरण प्राप्त करने की अनुमती देता है किसान क्रेडिट कार्ड के कुछ मुख्या करशन ये है कि ये पुनर भुकतान के मामले में लचीला पन प्रदान करता है जो की खड़ाब फसल और मौसम की अनपेक्षित घटनाओं की स्थिती में पुनर निर्धारित किया जा सकता है किसान क्रेडिट कार्ड पांच साल तक वैद्ध है और वार्षिक नवीनी करण पर निर्भर है किसानों को रिन अपने किसान क्रेडिट कार्ड से निकासी अथवा बैंक से निकासी के द्वारा मिल सकता है और किसान उस लेंदेन को रिकॉर्ड करने के लिए एक पास्बुक प्राप्ट कर सकते हैं बैंकों से परियाप्त वित्ट प्राप्ट करने की प्रक्रिया में किसानों को कई बाधाओं का सामना करना पड़ता था जैसे कि लंबी कागजी कारवाई और प्रसंसकरण बैंकों और अन्य वित्य संस्थानों द्वारा जटिल प्रक्रियाएं प्रसंसकरण में देरी और किसानों में जागरुकता की कमी इन कारणों की वजह से किसान अपनी तत्काल जरूरतों जैसे की बीज, उर्वरक, कीट नाशक आदी के लिए गैर संस्थागत रिन पर निर्भर करते थे किसान क्रिडिट कार्ड स्कीम इस तरह की जटिलताओं को दूर करने के लिए विश्वस्निय बैंकिंग सिस्टम से समय पर कृषी और संबंध उद्देशियों के लिए किसानों को लागत प्रभावी रिन प्रदान कर रही है क्रिशक अपने किसान क्रिडिट कार्ड के उपियोग से उनकी खेती की जरूरतों से सम्बंधित वस्तूओं को खरीद सकते हैं और सम्बंधित खर्चों के लिए आवश्यक राशी निकाल सकते हैं प्रोग्राम में टाइम हुआ एक छोटे सिब्रिक का जल लौटे के वापस आप देखते रहिए दूर दर्शन के सान अरे बई रामेशर क्या बात बड़े परिशान दिख रहे हो सोच रहा था कि अभी तो हात पाउं चल रहे हैं तुखेती कर पा रहा हूं कल को जब इनमें ताकत नहीं रहेगी घुजारा कैसे होगा पेंशन से पेंशन हां और वो भी हम जैसे किसानों के लिए अब हम जैसे चोटे किसान भी 60 साल के होने पर 3000 रुपए मासिक पेंशन पा सकते हैं सच में हां चला मैं तुम्हें दिखाता हूं 18 से 40 वर्ष की आयू के लगहू और सीमांत किसान इस स्वेचिक और अंचदाई पेंशन यूजना में 55 रुपए से 200 रुपए की मासिक किस्त देकर प्रवेश कर सकते हैं भारत सरकार भी हर महीने किसान के बराबर किस्त का योगदान करेगी कभी नहीं सोचा था कि हम जैसे किसानों की भी पेंशन का सपना कभी सच होगा प्रधान मंत्री किसान मांधन यूजना अन्नदाता के परश्रम को संबल टेंशन से सुरक्षित उनका कर नस्दी की जनसेवा के इंद्र जाकर इस यूजना से जुड़ें किसान का ल्यान मंत्रा ले द्वारा किसान हित में जारी किसान भाइयों गाट बांध लो गाट बांध लो बहुत है काम की समरिद्धी के पैगाम की मिटी के मिजाज को समझो मिटी के हर रास को समझो मिटी की तुम जाज कराओ मुफ्त सॉयल हेल्थ कारड ले जाओ कभी मुनासब भीज लगाओ, सही किस्म की खाद ले आओ जितनी जरूरी उतनी डालो, सही मात्रा खुद पहचानो इसको अपना मंत्र बनानो, मिट्टी की सेहत तो जानो बात बहुत है काम की कम लागत दिक वरदान की किसान भाईयों, गाट बांद लो आज ही मिट्टी की जांच कराएं, राज्य सरकार के कृषिय अधिकारी से संपर करें और मुफ्त में सॉयल हेल्थ कार्ट पाएं, कृषियों किसान कल्यान मंत्राले द्वारा किसान हित में जारी ब्रेक के बाद एक बाद फिर आप सभी का स्वागत है कारेक्रम चौपाल चर्चा में, तो आई कारेक्रम को आगे बढ़ाते हैं तो एक और किसान भाई हमारे साथ मौजूद है, आई सबसे पहले उनका नाम जानते हैं, सबसे बहुतना नाम बता है कौन से गाउंसे मेरा नाम अभिलाज त्यागी, ग्राम महरायपूर, जिला मुझफर नगर अभिलाज से क्या करते हैं, मेरा भी खेती में ही है, और कुछ निया काम, और मैं हार्दिक दिल से डिडी किसान चैनल को अपना धन्यवाद देना चाहूंगा, समस्त ग्राम वास योगी और से, आपके माधियम से हम अपनी परिशानिया एक मंच पर रख रहे हैं, अपने का पैमेंट सब्सक्राइब नहीं आता, तो उसमें आपकी सिविल खराब होच जाती है, रोज की रोज, इनका मानना यह है, बैंक वालों की परिखिरिया है, उनका मानना यह हमें हर महीन ने ब्याज और पैसा दो, इनकी सान भाईयों को नहीं पता ही न, तो बस यह अधिकार की इसमें कोई गलती नहीं है, सिरफ अधिकार यह कूँ अगर टाइट और सही तरीके से मैनेज किया जा तो यह किसानों की जो बदाली है, तो यह इसमें कुछ ना कुछ-कुछ इस तरह तक सुधार आया सकता है, बिल्कुल बहुत एकदम सटीक जो है, उन्होंने काणा पढ़ती है नहीं है, जबरब थी हैं की बनवाए, अभ अपने कोई जमीन बेच रहा है, कोई जेवर बेच रहा है, अपना दे रहे हैं सरकार को, बिल्कुल, बिल्कुल, तो एक किसान भाई और है, यह उन से भी बात-चीत कर लेते हैं, अपना नाम बताएं, गाउं मेरा जी अगर हम किसान क्रेड़िक कार्ड के बारे मैं बात करें किसान क्रिडिट ठीक ले तो शुरू रूब क्रेसे मिल जाता है वह ठीए कोई दिक्त नहीं है ले delegation प्रहूं करना है तो इसका यह है कि चलो चालना हो जाये बाद में उद्हिंगत हो तो इसमें थोड़ा कोरुश को सुधार करना चाहिए बिलक्ल, तो हम कोशिश 또 हमारी भी बी पूरी यही है कि हम इसी तरीके के तरीके से जो है वो गाओं गाओं जाएं और जो हमारे किसान हैं और सरकारी योजनाओ के पारे में वो क्या जानकारी रखते हैं, क्या समस्याएं हैं, क्या सुझाव उनके हैं सरकार के लिए और किस तरहा के समाधान वो चाहते हैं तमाम ये बाते जो हैं वो हम आगे तक पहुचाएं आई ये देखते हैं एक विशेश रपोर्ट इस सुविधा का संचालन सरल और सीधा साधा है किसान की भूमी और इसके द्वारा अरजित आयके आधार पर बैंक किसान को किसान क्रेडिट कार्ड जारी करते हैं इसके लिए योग के होने के लिए किसानों को अच्छा क्रेडिट इतिहास होना चाहिए जो लोग किसान क्रेडिट कार्ड प्राप्त करते हैं उन्हें निम्न लिखे सुविधाई मिलती हैं नाम के साथ पास्बुक, भूमिका विवरन, पता, वैदिता अवधी, क्रेडिट सीमा जो ग्राह की अद्वितिय पहचान के साथ-साथ उनके लेन दिन पर नजर रखने के लिए एक प्रणाली के रूप में कारे करता है ये क्रेडिट कार्ड निर्गम में इस्तिमाल किया जा सकता है साथ ही आवश्यक खरीदारी करने के लिए किसान नकद निकाल सकता है के सी सी के उधार करता को एक ATM सहट डेबिट कार्ड जारी किया जाएगा ताकि वे ATM हो एवं POS टर्मिनलों से अहारन कर सके के सी सी एक विवित खाते के सुरूप का होगा इस खाते में कोई जमाशेश रहने की स्थिती में उस पर बचत खाते के समान ब्याज मिलेगा KCC में 3 लाख रुपए तक की राशी पर प्रसंस करन शुल्क नहीं लगाया जाता है KCC खातों का वार्शिक आधार पर नवीनी करन करना आवश्यक है ताकि 5 वर्शों के लिए सतत आधार पर इसकी रिन सीमा को जारी रखा जा सके अतह शाखाओं को सुनिश्चित करना होगा कि वे यथा वश्यक्ता परिसीमन अधिनियम के तहत 3 वर्शों की समाप्ती के पूर्व नवीनी करन पत्र प्राप्त कर ले इस नवीनी करन के उद्देश को ध्यान में रखते हुए वर्तमान अनुदेशों के अनुसार शाखाएं सम्बंधित उधार करताओं से एक साधारन सा घोशना पत्र प्राप्त कर ले पात्र फसलों को फसल भीमा योजना राष्ट्रिय क्रिशी भीमा योजना के अंतरगत कवर किया जाएगा प्रोग्रम में टाइम हुआ है एक और छोटे से ब्रेक का जल लोठेंगे वापस आप देखते रहे कारकरम चौपाल चर्चा अरे सुनतो मुझे क्या सुनाना चाहते हो जो सुना मेरी सौतन को किसको अरे वही तुम्हारा मुबाइल फोन जिससे सुवा शाम दिन राज चिपके रहते थे और कहते थे किसान कॉल सेंटर से बाते हो रही है अच्छा ये बात है क्यों क्या हुआ अब बात नहीं होती क्या अब जट से बात हो जाती है अब तो ज्यादा लाइने और खास तकनीक के कारण खेती के माहिरों से तुलंत बात हो जाती है और अगर कभी लाइन व्यस्त हो तो अपनी समस्या फोन पर रिकॉर्ड करा दो वहां से फोन आ जाता है और समस्या की हलका मैसिज भी आ जाता है ये देखो, आ गया अरे बाप, इसका मतलब इंतजार की घड़ी अब खत्मा तब ही मैं सोचूं कि आज कल मुझ पर इतना प्यार क्यों आ रहा है क्रिशी संबंधी समस्याओं का अपनी भाशा में तुरंध हल पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से हेल्प लाइन नंबर पर समपर करें किसानों का दोस्त किसान कॉल सेंटर क्या बात है भई, आज कल तो काफी कुछ नजर आ रहे हो क्यों नहूँ, अब मैं और्गनिक खेती जो कर रहा हूँ ये पूरा प्रक्रिटिक है, और्गैनिक है इसमें हमारे खेत, हमारी फसल और हमारी जेब सब फायदے में होते हैं और इसमें लागत भी कम है जी हाँ, आप भी और्गनिक खात का प्रयोग करें अपनी फसल और मिट्टी को तंद्रुस्त बनाएं और आपकी आमदनी में इजाफा करें अधिक जानकारी के लिए किसान कॉल सेंटर टॉलफी नंबर 18-00-18-1551 पर कॉल करें और लोगान करें किसान.goe.in और pharma.goe.in किसान का ल्यान मंत्राले द्वारा किसान हित में जारी सूखा हो या पे मौसं की बरखा हो कीड़ा लगे केत में आदू विधा हो बहुत ही कम प्रीमियम पे पूरी हो भरपाई फसल भी मित रहे कटाई के बाद भी भाई हाँ किसान का ल्यान मंत्रा ले द्वारा किसान हित में जारी किसान भाईयो गाट बांद लो गाट बांद लो बहुत बहुत है काम की समरिधी के पैगाम की मिट्टी के मिजाज को समझो मिट्टी के हर राज को समझो मिट्टी की तुम जाच कराओ मुफ्त सॉयल हेल्थ काड ले जाओ कभी मुनासिब भीज लगाओ सही किसम की खाद ले आओ जितनी जरूरी उतनी डालो सही मात्रा खुद पहचानो इसको अपना मंत्र बनारो मिट्टी की सेहत तो जानो बात बहुत है काम की कम लागत दिक वरदान की किसान भाईयो गाट बांद लो आज ही मिट्टी की जाच कराएं राजिस सरकार के क्रिशी अधिकारी से समपर करें और मुफ्त में सॉयल हेल्थ काड पाएं किसान कल्यान मंत्राले द्वारा किसान हित में जारी प्रेक के बाद एक बाद फिर आप सभी का स्वागत है कारक्रम चौपाल चर्चा में तो फिर आईए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं अधिकारी जी हमारे साथ मौजूद हैं किसान Krented Kारड जाएं मौह नहीं को बड़े किसान क्रेडिट कारड को भी थूड़ा सा समझना चाहेंगे आप Loras यह कैसान क्रेड़ कार्योजना किसानों को किस तने से सब्स الصPA में कि या उध्यानिक फस्ले सभी का उत्पादन लागत देख़ाना गहाती है उसी आधार पे विसेतन होता है कि हर जन्पद की जो अमारी उपादन लागत भवे सकती है क्योंकि कई पानी ज्यादे गहराई पर है कंक न पानी जार कम घहराई है और भुजदा पास उस तरह की सुध इसके बैठेक होती है बैंके साथ में सभी डिपार्टमेंट बैठते हैं और जाती है कि उत्पान लागत उनकी कितनी है उसी आधर पर से उनको तो आये हैं यहां पर भी हमारे किसानभाई मौजूद हैं उनसे बात करते हैं आपका नाम जानना जाओंगी सबसे नाम सुगंच वो लगए इंस्पेक्शन चार्ज भाई अपने जगें पर बैचे आपकी जो रिक्वेस्ट थी वह हमने बिलकुल यहां पर आगे बिलकुल पहुचाएंगे पूरी कोशिश करेंगे उसकी और आप क्या बचाना चाहेंगे अपना नाम बताईगे अपने नाम पताईगे मेरा एक कहने का करेड काड के अपर बोल ला मतुड़ा जैसे थीन लाग रुपेशव पर चलता है तो गोर्मिट ना इसका ब्याज दूना कर दिया तेरा परसेंट कर दिया सतरह कर दिया चोजा कर दिया इस ब्याज को किसान जेली ने सकता है यह इस मुद्ध को बहुती ध् करता पुचाओ इसमा अगर यह सुविधा मिल जा किसान को को हर साली किस तो बाइजी जमा करदा अगर एक दम उन पर जमा करने के आमदनी होती तो मैं हो सका इस तरफ को कदम ना बलाते किर्शी काड की तरफ को मेरा कहने का मतलब यह हो कि यह जो तीन लाग सो पर चलका इत और जरूरत के नुशार ठाना पड़ा इसे काम नी कर सकता किसान यहाँ पर कुछ और लोग भी हमारे साथ मौजूद है आप से में बात करना चाहूंगी अपना नाम बताईए सबसे पहले मेरा नास ओंपाल कष्चप ग्राम महरेपूर जी किसान क्रेडिट कार्ड के बारे यह सलाह अजी के किसान का प्रेमिट अगर एक घम सा आया तो वह किसान कर्डिट कार्ड टाम पर जमा कर सकता है लेकिन जब पैसा ही नहीं दे रहे हैं मिल मालिक पैसा दबाव बठ तो उसका कहा किसान कहां जमा कर देगा क्या पेच्चे गाउग तो अपने आज के कारक्रि ऑप ले पारे हैं उनकी कितनी शिकायते हैं कौन-कौनसी समस्याइं किस तरह के किसान सुझाव दे रहे हैं सरकार को और समाधान चाहते हैं तमाम बातों कि आज हिए के च्रचा-कर्षा आग cords झाल झाल